गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे count और COUNTA function में डिफरेंस क्या होता है। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि count और COUNTA function excel में क्या काम करते हैं और कैसे काम करते हैं। तो count और जो COUNTA function है, इनका यूज हम लोग excel में जो cell होती है उसको count करने के लिए करते हैं। cell कौन सी? जो फील्ड cell हो। जैसे कि यहाँ पे आप ये देख रहे हो, ये cell है आपकी, तो अभी इसमें डेटा फील हो रखा है, तो इसको count करने के लिए जो ब्लैंक आपकी cell होगी उसको ये दोनों ही count नहीं करते हैं। तो अब दोनों में डिफरेंस क्या है ये भी हम लोग जान लेते हैं। तो count जो आपका function है स्टार्टिंग वाला count, वो क्या करता है, ओनली जो आपके नंबर होंगे या डेट होगी उसी को, जिस cell में फील्ड होगी नंबर या डेट, उसी cell को count करेगा। इसके अलावा अगर नेम या टैक्स या कुछ भी हुआ तो उसको वो count नहीं करता है। बट COUNTA क्या करता है, COUNTA आपके कुछ भी हो, नंबर हो या एरर हो या आपका टैक्स हो, कुछ भी हो, सभी को count करता है, ओनली ब्लैंक cell को छोड़ के सभी को count करता है। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो पहले हम लोग count का यूज करते हैं, तो is equal to का साइन लगाएंगे, उसके बाद में हम formula अप्लाई कराएंगे, count ब्रैकेट यूज करेंगे। अब एक रेंज सेलेक्ट कर लेते हैं हम, यहाँ से यहाँ तक की एक रेंज है, या पर्टिकुलर एक एक cell का भी देना चाहो तो आप वैसे भी दे सकते हो, लेकिन हम लोग एक रेंज में ही count करते हैं कि इसमें count कितना आ रहा है। तो इसको ब्रैकेट बंद कर देते हैं और एंटर करते हैं हम लोग। अभी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे पाँच ही count किया है, जबकि cell तो ज़्यादा है यहाँ पे आप देख पाओगे। तो इस पर मैं नंबरिंग डाल देता हूँ ताकि आपको ईजी वे में समझ में आ जाएगा। हमने यहाँ पे इस पर नंबरिंग डाल दी, तो आप देख पा रहे हो कि टोटल टेन cell हैं यहाँ पे, यानी दस cell हैं, बट इसने count की पाँच ही, क्योंकि क्योंकि ओनली ये किसको count करता है, नंबर और डेट को। तो नंबर और डेट में एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये आपके पाँच हैं, इन पाँच को ही count कर रहा है, बाकी ब्लैंक को छोड़ दिया इसने, और नेम वाले जो टैक्स वाले थे उनको भी इसने फ्री कर दिया। बट यही COUNTA पे यूज करते हैं हम लोग, तो is equal to counta apply करते हैं formula, और अगेन वही पूरी रेंज सिलेक्ट कर लेते हैं और ब्रैकेट बंद करके एंटर कर देते हैं। अब आप देखोगे कि इसने count दिया आपको एट, एट यहाँ पे इसने टैक्स और नंबर दोनों को count किया है। जिस cell में भी टैक्स फील्ड है या नंबर फील्ड है या कुछ एरर फील्ड है, सबको इसने count किया है। ओनली किसको छोड़ा है, जो ब्लैंक cell था आपका उसको छोड़ा है। तो count से आप देख पा रहे हो, count से कितना आया था, फाइव आया था आपका, और COUNTA से आपका एट आया है। अब अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि ब्लैंक cell कितनी है। अगर ये भी हमें अप्लाई करना है तो इसके लिए एक formula और लगा देते हैं, इज इक्वल टू count और ब्लैंक, ब्लैंक फिर ब्रैकेट लगा देंगे, सॉरी के और लगाना है इस पे, ब्लैंक ब्रैकेट लगा देंगे। फिर आप जिस cell को कर, जिस रेंज को करना चाहते हो आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे रेंज को और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर करेंगे। अब आप देख पा रहे हो कि जो ब्लैंक cell है इसमें रेंज में वो count इसने करके दे दिया आपको। यहाँ पे दो है, जैसे आप देख पा रहे हो वन और टू, ये दो ही ब्लैंक है तो यहाँ पे दो आपको इसने count करके दे दिए। तो ये हमने किससे किया, countblank, ये वाला formula अप्लाई किया हम लोगों ने। तो आप आ, समझ पा रहे हो डिफरेंस दोनों में कि जो आपका count है वो ओनली क्या करेगा, नंबर और डेट जिस cell में फील होंगे उन उन cell को count करेगा। बट COUNTA क्या करेगा, COUNTA में कुछ भी होगा तो वो फील, जो भी फील होगा आपकी cell में, चाहे वो आपका टैक्स हो या नंबर हो, डेट हो या फिर कोई एरर हो, सभी को वो count करेगा। ओनली ये दोनों किसको छोड़ेंगे, ब्लैंक cell को ये दोनों ही count नहीं करेंगे। तो दोनों में डिफरेंस आपको पता चल ही गया होगा। और भी अगर चाहो तो आप और एग्जांपल से समझ सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं नंबर डाल देता हूँ। अब मुझे अगर ये count करना हो तो is equal to count bracket, यहाँ पे देखिए पूरा कंप्लीटली इसको count कर रहे हैं नंबर्स को। अगर इसी की जगह मैं यहाँ पे टैक्स डाल देता, ए डाल देता, तो आप देखिए यहाँ पे कितना हो गया, टू हो गया, ठीक है। बट cell तो थ्री है, बट count क्या कर रहा है, टू कर रहा है, क्योंकि ये ओनली किसको count करेगा, नंबर्स को count करेगा, टैक्स को count नहीं करेगा। अगर ये COUNTA होता तो ये दोनों चीज़ों को आपको करता, count करता। इस वीडियो में इतना ही। आगे इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे साथ बने रहें मेरे चैनल पे। Thank you.